बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैंने ये coconut rice बनाया है। इस तरह से बनाइए। coconut rice ये बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है। इसको सब्ज़ी से खाइए। चिकन है, फ़िश है, किसी भी सालन के साथ, दाल के साथ, दाल चावल बहुत टेस्टी बन के अच्छा लगता है खाने में। तो ये कोकोनट चा, राइस बनाइए, खाइए, बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बस उसमें थोड़ा से मटर डाल लें तो बच्चे बहुत शौक़ से खाएँगे। ये coconut rice है, चटनी से खाइए धनिया की। अब इसको बनाने के लिए सबसे पहले ये हमने एक डेढ़ गिलास चावल ले लिया, एक गिलास चावल ले लिया, सॉरी, एक गिलास चावल ले लिया है ये बनारसी, सॉरी। सबसे पहले मैंने एक गिलास चावल बासमती राइस लिया है, उसको मैंने एक घंटा भिगो दिया है और उसको ड्रेन कर दिया है। अब ये कोकोनट है, इसको मैंने कद्दूकस किया हुआ है, छः चम्मच इसको ले लेंगे। ये आधा चम्मच राई है, काली सरसों आधा चम्मच, आधा चम्मच ज़ीरा है, कड़ी पत्ता है, तीन चार हरी मिर्च है, इसको लंबे पीसेस में काट लिया है। और ये धनिया है, कटा हुआ धनिया। अभी हम सबसे पहले एक कुकर ले लेंगे, इसको हम पतीली में भी बना सकते हैं, पर मैंने कुकर में बनाया है। सबसे पहले हम कुकर में दो बड़े चम्मच तेल ले लेंगे या फिर चार चम्मच छोटे स्पून चाय वाले टीस्पून होते हैं चाय वाले चम्मच, इससे चार चम्मच तेल ले लेंगे। आपके पास कोई भी तेल हो, घी हो, रिफाइंड हो, मेरे पास ये फार्चून का रिफाइंड मैंने ये डाला है इसमें, डालडा घी, देसी घी, तो ये चार चम्मच ले लेंगे। अभी इसमें सबसे पहले ये राई डाल देंगे। राई आपके पास पीली सरसों हो वो भी चलेगी, पर एक मैंने ब्लैक वाली डाली है, आधी चम्मच, आधी चम्मच ज़ीरा ले लें। और इसमें नमक भी डाल लें, आधा चम्मच नमक डालेंगे, नमक ज़्यादा नहीं डलेगा, आधा चम्मच नमक डालेंगे। और इसको थोड़ा सा पकने देंगे, चटकने, और इसमें हरी मिर्च डाल देंगे, कड़ी पत्ता डाल देंगे, इसको थोड़ा सा चला देंगे, हल्का सा, ये हल्का सा चला देंगे ये। उसके बाद ये कोकोनट डाल देंगे इसमें। ये छः चम्मच मैंने कोकोनट लिया है, तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है।
इसको अच्छे से भून लेंगे। कोकोनट और ये जितना भी सामान इसमें पड़ा हुआ है उसको अच्छे से पका लेंगे भूनते हुए, चलाते हुए। अब इसको अच्छे से चलाने के बाद ये हमारा ये भुन गया है। अब इसको थोड़ा सा हम गार्निशिंग के लिए अलग निकाल लेंगे। दो चम्मच अलग निकाल लेंगे, बाकी इसी में पड़े रहने देंगे, इसी में रहने देंगे। और इसमें ये एक गिलास चावल, बासमती राइस है, ये डाल देंगे। एक घंटा इसको भिगो देंगे। उसके बाद एक गिलास चावल ये हम इसमें डाल देंगे कुकर में और डेढ़ गिलास पानी डालेंगे, क्योंकि ये पहले से भी भीगा हुआ है। तो इसमें डेढ़ गिलास चावल डालेंगे तो ये खिले खिले अच्छे से पक जाएंगे कुकर में। अब अच्छे से हम इसको मिक्स कर देंगे, जितना भी बैटर इसमें है, हमारा मसाला कोकोनट है और भी चीज़ें हैं, तो इसमें अच्छे से चला के मिक्स कर देंगे सब। तो ये चावल में इसका फ्लेवर आ जाएगा। थोड़ा सा दो चार बार भून देंगे चला के, तो इसका जो मसाला है उसका फ्लेवर सारा चावल में आ जाएगा। अभी हम ये एक गिलास चावल में हम डेढ़ गिलास पानी डालेंगे। एक गिलास पानी और आधा गिलास और, या आधा गिलास पानी और डाल देंगे इसमें। इसको चला देंगे अच्छे से। ये चारों तरफ चावल इधर उधर लगा हुआ है तो उसको सब साइड में करके बीच में चम्मच से चलाते हुए सब बीच में कर देंगे। अभी इसको चलाते हुए इसको ढक्कन, इसका ढक्कन कुकर का लगा देंगे और एक सीटी लगा देंगे। ये एक सीटी हमारी हो जाएगी। इसका वो विजिल खोल देंगे। अब ढक्कन हटा के हम देखेंगे कि निखरे निखरे खिले खिले ये चावल बन के तैयार हुए हमारी बासमती चावल। ये coconut rice, इसको अच्छे से चलाएंगे हल्के हाथ से, देख लेंगे बहुत अच्छे टेस्टी बन के तैयार हुए हैं। ये खिले खिले एकदम बन के coconut rice.
अभी हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे चावल को। ये coconut rice सारे प्लेट में निकल जाएँगे। इसको बनाइए, खाइए, बहुत टेस्टी बन के तैयार होते हैं। कभी कभी सादे चावल खाने का मन नहीं होता है तो इस तरह से कोकोनट अगर आपके पास रखा हो तो आप बनाइए, खाइए। इसमें और भी ड्राई फ्रूट्स आप डाल सकते हैं। काजू है, बादाम है, इसको भी आप थोड़ा सा फ्राई कर लें और ये ऊपर से डाल दें, चावल में मिक्स कर दें तो ये चावल और फ्लेवर बढ़ जाएगा। ये देखिए निखरे निखरे चावल बन के तैयार हुए हैं, खिले खिले एक एक दाना अलग हुआ है इसका। इसको देख लिए, बना मसल के देखिए, एकदम निखरा निखरा बन के तैयार हो गया है ये coconut rice. बनाइए, खाइए, बच्चों को खिलाइए, बच्चों के टिफ़िन में रख दीजिए, बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं। अब इसको गार्निशिंग कर लेंगे, जो हमने पहले बचा के अलग रखा हुआ था। अभी coconut rice पर इसकी गार्निशिंग कर ले हमने लास्ट में। ये हम कोको, ये हमारा coconut rice बनके तैयार हो गया है। फटाफट पाँच मिनट में बनके तैयार हुआ है ये coconut rice.